हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे, अच्छा से तैयारी भी चल रहा होगा। दोस्तों यहाँ पे DRDO defence research development organisation के तरफ से एक वैकेंसी निकल के आ रहा है। पूरा जानकारी दूंगा कैसे आपको apply करना है, कौन-कौन एलिजिबल है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, वो सारे जानकारी दूंगा। वीडियो को बस एंड तक देखिए, अच्छा लगेगा ज़रूर एक लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अगर आप इसरो, DRDO या डीएमआरसी के लिए तैयारी कर रहे हो, आप लोग के लिए प्रैक्टिस सेट और previous year paper with answer key बना दिया हूँ, डाउनलोड करिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। Practice set and previous year paper का सेट लगा लीजिए ताकि आपकी जो नेक्स्ट एग्जाम होने वाला है, नेक्स्ट एग्जाम में क्या होता है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ज़्यादा ही पूछता है। तो आप लोग डाउनलोड करिए, तैयारी अच्छा से करिए। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो defence food research laboratory, defence research development organisation के तरफ से ये वैकेंसी निकल के आ रहा है, जो वॉक इन interview के थ्रू में engagement of graduate and technical apprenticeship, apprenticeship recruitment निकला है, पर वॉक इन interview के थ्रू में कोई भी एप्लीकेशन आपको डालना नहीं पड़ेगा। तो क्या-क्या क्वालिफिकेशन है बता देता हूँ। Graduate अप्रेंटिसशिप जो है B A, sorry B E and B tech होना चाहिए और बीएससी वालों apply कर सकते हैं जो Graduate अप्रेंटिस के लिए। उसके बाद Technician जो अप्रेंटिस है वो technician apprentice only diploma student apply कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, diploma in electrical engineering, mechanical engineering, hotel management, diploma in refrigeration, diploma in plastic technology, diploma in food and nutrition, diploma in instrumentation, ये सारे में अगर डिप्लोमा कर रखे हो तो ही इसको apply कर। अगर दोस्तों आप बी एंड डिप्लोमा कर चुके हो और घर पे बैठे हो, अगर अप्रेंटिसशिप एक क्वालिफिकेशन ऐड करना चाहते हो आपकी करियर में, इसको apply कर सकते हो। और ये है वॉक इन interview में है, थर्टीन्थ नवंबर के डेट में आपको एड्रेस में पहुंचना है। और उससे पहले दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म आपको डाउनलोड करना है D R D O dot gov dot in के अंदर, और वो एप्लीकेशन फॉर्म को मेल करना है head dot H R D at the rate D F R L dot D R D O dot in. तो दोस्तों ये आपकी D R D O dot gov dot in के अंदर एक एप्लीकेशन है, उसको प्रिंट आउट लेना है और फिल करना है। फिल करने के बाद मेल में भेजना है। यहाँ पे मेल आईडी दिया गया है, वो भी कब तक, फोर्टीन्थ अक्टूबर तक आपको सेंड कर देना है दोस्तों। फोर्टीन्थ अक्टूबर के बाद उन लोगों ने आप लोग को सिलेक्शन करेंगे और आप लोग को बुलाएंगे मेल के थ्रू में, ऑनलाइन थ्रू में। और यहाँ पे उन लोगों का एड्रेस दे दिया गया है, वेन्यूज दे दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे जो अप्रेंटिसशिप रहेगा वो 12 मंथ का ट्रेनिंग पीरियड रहने वाला है। और कुछ भी डाउट है दोस्तों कमेंट करिएगा, कोई भी प्रॉब्लम है अगर इसको करना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, क्लिक करिए, उधर apply कर सकते हो। यही था दोस्तों छोटा सा इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।